कि यह 1974 में इंद्रप्रस्त कालेज में आपने इंद्राजी ने यह भाशन किया था और इसलिए यह भी बात है कि हम कोई भी नई योजना लाए नरी तरीके से लाएं तो कुछ लोगों को उमरट बढ़ती हैं लेकिन समझ नहीं बढ़ती है तो समझने में बड़ी बेव नियुक्त पक्राइब और इसलिए चीजी समझने में बड़ा समझ जाता ही कुछ लोग तो समझा भी इतने बाद भी चीज अपतुस does not आतना विरोध करें तो वो विरोध करना अपना तरीगा ढूनते रहते हैं और इसलिए मैं एक पीड़ा कहना चाहता हूं हमारे देश में बहुत सी दिकते हैं जादा तर ऐसी है जो बहुत पुरानी है गरीबी पिछड़ापन अंदविश्वास कुछ गलत परंपराएं कुछ समस्याएं विकास और तरक्की के साथ भी आई हैं लेकिन इस देश की सबसे बड़ी चुनौती है तेजी से हो रहे बड़लाव का विरोथ ये विरोथ पढ़े लिखा तब का भी बहुत मुखर तरीके से करता है जैसे ही कोई खास काम आगे बढ़ता है सो कारण बताए जाने लगते हैं कि ये काम क्यों नहीं करना चाहिए मुझे लगता है कि मजबूत और उची दिवार ने हम सब को चारों तरफ से घेर के रखा है कितनी सठीक बात है ये 1968 में इंद्रा गांदी ने कही थी यहां पर यहां पर कोई भी बात आई से कहा जाता है कि ये तो हमारे समय का है तो हमारी देन है कुछ बाते ऐसी है जो आपी की तो देन है अब हमने एक अभियान चलाया कि स्कूलों में टॉइलेट बनाने का अब आप की बात सही है कि मोदी जी अगर हमने हमारे कारे काल है सबी स्कूलों में टॉइलेट बना दियो तो तो तुम क्या करते हैं यह तो हमने नहीं बनाए इसलिए तुमने चार लाक बनाए यह आपी के तो देन है बंगला देश बंगला देश की सीमा का विवाद इतने दसकों के बाद बंगला देश सीमा का विवाद सुलिया आप कह सकते हैं देखो हमने अगर हमारे कायरकाल में कर दिया होता तो मोधिय तुमारा एक्चिमेंट कहा होता है तो तुमारे लिए हमने छोड़के गए अपी के तो देन हैं अठारा हजार गां अठारा हजार गां आजहादी के इतने सालों बाद अंधरे में डूबे हुए हो और अगर हम उन गावों में बिजली पहुँचाए तो आप गर्वा से कह सकते हो कि मोदी जी यह खारा है यार हमने हमारी तो देन है तब ही ताप कर रहे हो और इसलिए आपी की देन है इसका मैं कोई इनकार नहीं कर सकता है साथ साल के आपके ही कारोबार का ये परिणाम है इसका कोई इंकार नहीं कर सकता है और इसलिए कभी कभी बड़े गर्व के साथ मंद्रेगा की चर्चा होती है मंद्रेगा की चर्चा होती है मैं जड़ा कहना चाहता हूं इसका ही इत्यास पचांस साल पुराना है लेकिन उसके पहले भी राजे रजवारों के जमान में भी इसी कुछ लिए कुछ बाते चलती थी आप देखिए 1972 महाराष्ट की दोजगार गारंटी योजना नाइटीन सेवेंटी टू मैं नाइटीन एटी में नेशनल दूरल एम्प्लोइमेंट प्रोग्रेम एन रिपी इन नाइटीन एटी में उसका रिकार्नेशन हुआ है 1983 में रूरल लैंडलेस एम्प्लोइमेंट गैरंटी प्रोग्रेम आरेल इजी पी ग्रामील भुमिहिन रोजगार गैरेटी कारकम आया यह सब रिक इनकार्नेशन होते गए योजनाओं का पुनर्जन्म होता गया उसके बाद 1989 में बाहर रोजगार योजनाओं जे आरवा है यही यही मंद्रेगागा पिछले जिनम का नाम है देगे मैं हरान हूं बात में जवालाल जी का नाम निकाल दिया गया और किसी और नहीं निकाला उसी दल ने निकाला जो हमें कोशते रहते हैं उसके बाद 1993 एंप्लॉयमेंट एश्योरं स्कीम ये एस सुनिस्चित राजी रोजगार योजनाओं ये आया उसके बाद वाजपैजी की सरकार आई है तो उस समय इन सभी योजनाओं मैंसे जो भी अच्छा था ले ले करके संपोन ग्रामिन रोजगार योजनाओं एजी आरवाई ये श चार में फिर उसमें रिक इंकारनेशन हुआ नेशनल फूट फॉर वर्प्रोग्रेम काम के बड़ले अनाज का राश्यकार कमाया और उसके बाद इसने नया रूप 2006 में लिया मंद्रेगा और इसलिए पहले नड़ेगा और फिर कुछ एक नया ग्यान हुआ तो फिर वह ये गरीबों की भलाई के लिए कुछन कुछ योजनाएं लगातार चलती रही है ये बात सही है कि आप बड़े सीना तान करके कह सकते हो कि मोदी जी चुनाओं में भाशन करना अलग चीज है तुम कहते हो गरीबी फटाओगे लेकिन तुम्हें मालूम नहीं हम कौन है अरे हमने गरीबी की जड़े इतनी जमा दी है इतनी जमा दी है इतनी जमाई है अर इसलिए मैं पिछली बार भी कहा था इस बात का कोई इनकार नहीं करेगा कि इस देश के साथ साल के एकार काल में अगर हम गरीबों का भला कर पाए होते हैं तो आज मेरे देश के गरीबों को मिट्टी उठाने के लिए गड़्दा खोदने के लिए मजबूर नहीं होना पर यह हमारा सफलता का समारख नहीं है इसलिए हमारा दाई बोटा है कि इस चला है इस जो और अच्छी बनाए और उस जिम्मारी को निभाने का हम प्रयास कर लेकिन यह बात स्विकार करनी होगी कि हम उस हालत पर देश को लाए है इवन स्किल लेवर को भी अंस्किल होने में मजाने लगा है और इसलिए मैं जब कहता हूँ कि हमारी विफलताओं का समारत है इसका बतलब यही है कि गरीबी न होती तो इस नरेगा या मंदरेगा की ज़रूरत नहीं होती लेकिन यह सचाई है और मैंने आकर के देखा कि ऐसी गरीबी की जड़ों को जमा दिया गया है कि उसको उखाड फैकने के लिए मुझे भारी महनत करनी पड़ रही है और उसके लिए हम अभी जो फिरहाल जो योजना चली है उसमें जो कमिया है उन कमियों को कैसे दूर करना उसकी दिशा में हम प्रयास कर रहे हैं मैं आज अधनिया खड़गे जी ने कहा था कि मंदरेगा में प्रस्टाचार बहुत है मैं आपके साथ थाउजन पर्शंट सहमत हूँ मुझे इसका कोई भी रोत नहीं आप 2012 के CSG के रिपोर्ट को देख लीजिए क्या observation किये हैं कैसे भशाचार ने इसके साथ जड़े जमा दी है कैसे गरीबों के नाम पर रुपिय लूटे जा रहे हैं इसकी उसमें चर्चा है 2000 बार के CSG रिपोर्ट में चर्चा है और इसलिए हमने उसमें से कुछ सीखने का प्रयास किया है और हम बहुंच कुछ सीखना चाहते हैं और सीखने का प्रयास करके उसमें जो चीजे थी उसमें से भार निकाल करके फूल प्रूफ कैसे बने जरुरत मंदों को कैसे मिले उस पर काम करेंगे सीखने ने बहुत बड़ा अब्जर्विशन किया है और वो चौकाने वाला है हमारे देश में जिन राज्यों को हम गरीबों की स्रेणी में गिनते हैं जहां गरीबों की संख्या जादा है सीखने लिखा है कि जहां गरीबों की संख्या कम है और कुल मिला करके शासन विवस्ता थोड़ी सुचारूप से चली है ऐसे राज्यों में नरेगा का मंदरेगा का मैक्सिमम उप्योग हुआ है लेकिन जहां सचमुच में गरीबी है जहां सबसे ज़्यादा जरूरत है वहां इसका कमसे का मुप्योग हुआ है मतलब ये गरीबों को टार्गेट करके पहुचाने में हम उतरे सफल नहीं हुए है और इसलिए हमारी दाई तो बनता है कि हम इसको और अधिक परफट कैसे बनाएं ताकि जिन राज्यों में गरीबों की संख्या की मात्रा जादा है जिस राज्यों की गरीबी जादा है ये उस तरफ कैसे जाए समुरुद्ध राज्यों की एक शमता है इन सारी चीज़ों को जवस्ता में पहरे हमने उस दिशा में हमने प्रोपोसिस की हैं कि ऐसे राज्यों को ये कैसे पहुँचे हमने जैम योजना के साथ जंधन आधार एंड मुबाई ये पैसे डारेक बेनिफिशरी को प्राई उसकी बिचोरियों की संक्या नस्त करने में शायद हमें सफलता मिलेगी और इसलिए मैं समझता हूं कि ये जिस मंद्रेका के हम इतनी बड़ी तारीफ करते हैं सीय जी ने कहा है कि साथ साल के बाद भी पांच राज्यों ऐसे थे जिन्नोंने रूल्स भी नहीं बनाए और दूख इस बाद का है कि उन फांच राज्यों में चार वो थे जो इस मंद्रेका के गीत गाते हैं कि जिन्नोंने साथ साल के बाद भी रूल्स नहीं बनाए थे और इसलिए कि इवन इन टेरिटरिस उसमें भी ये कठिनाई ध्यान माई है उसी प्रकार थे आठ राज्यों में चार ब्लॉक ये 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 अद्ध रिस जी चोविस्तास रहा एक पाउल पुढ़े